नमस्कार दोस्तों, मैं जेपी, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे बी फार्मा के बारे में कि बी फार्मा क्या होता है, बी फार्मा करने के बाद आपके लिए कौन कौन से जॉब अपॉर्चुनिटी खुल के आपके सामने आते हैं, या बी फार्मा कितने साल में पूरा होता है और बी फार्मा के लिए कौन कौन से कॉलेज हैं, गवर्नमेंट या प्राइवेट। तो आगे इस वीडियो को आप देखते रहें। Let's go. तो B pharma means bachelor of pharmacy. Bachelor of pharmacy 4 year का कोर्सेज होता है। ये गवर्नमेंट से भी और प्राइवेट से भी दोनों सेक्टर से आप कर सकते हैं।
अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से बी फार्मा करना चाहते हैं तो आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना होगा, एंट्रेंस एग्जामिनेशन में बैठना होगा और जो क्वेश्चन उसमें आएंगे उसका सही सही आंसर देके उसे को क्वालिफाई करने के बाद आपको गवर्नमेंट कॉलेज दे दिया जाएगा। अगर आप प्राइवेट से करना चाहते हैं तो प्राइवेट में मेरिट बेस पर एडमिशन होता है। आपके 12th class के सर्टिफिकेट के यानी मार्क के आधार पर डायरेक्ट एडमिशन भी होता है। डायरेक्ट आप जाकर पैसा देकर एडमिशन करवा सकते हैं या इसमें भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन के दौरान एडमिशन होता है। एजुकेशन डिग्री क्या चाहिए इसमें एडमिशन लेने के लिए? तो फ्रेंड्स, इसमें एडमिशन लेने के लिए आपको 10+2 पास आउट होना चाहिए, 10+2 पास होना चाहिए आपको, मिनिमम 50% मार्क। अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो 50% मार्क आपको चाहिए ही चाहिए। अगर आप SC ST से बिलोंग करते हैं तो आपको 50% से कम मार्क चाहिए इसमें एडमिशन लेने के लिए। तो फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं ड्यूरेशन के बारे में कि कितने साल का कोर्स होता है और इसमें कितने semester होते हैं। तो friends, bachelor of pharmacy 4 year का कोर्स है और इसमें आपको 8 semester है, 8 semester इसमें होता है। एक semester 6 मंथ का होता है और इसमें पर ईयर आपको 6 to 12 subject cover किए जाते हैं। कोई कोई वो तो कॉलेज पे डिपेंड करता है, कोई कोई कॉलेज 10 सब्जेक्ट कवर करता है एक साल में, कोई 6 सब्जेक्ट करता है, कोई 12 सब्जेक्ट कवर करता है। हम jobs की बात कर लेते हैं कि इसमें jobs कितने प्रकार के होते हैं। तो आप ये करने के बाद गवर्नमेंट या प्राइवेट दोनों सेक्टर में काम कर सकते हैं। पहले गवर्नमेंट की बात कर लेते हैं। गवर्नमेंट में आप रेलवे हॉस्पिटल या ऑल अदर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में काम कर सकते हैं, या गवर्नमेंट क्लिनिक में काम कर सकते हैं, या अपना खुद का फार्मेसी शॉप खोल सकते हैं, या और भी अदर सेक्टर गवर्नमेंट के अलग अदर सेक्टर में जा सकते हैं, जैसे नेवी, आर्मी, एयरफोर्स। ये असिस्ट की ज़रूरत होती है, दवाइयों की ज़रूरत होती है। तो ये सभी फील्ड भी वैकेंसीज निकालती रहती है डॉक्टर या फार्मासिस्ट के लिए। प्राइवेट jobs की बात कर लेते हैं। प्राइवेट jobs में आप प्राइवेट हॉस्पिटल्स में काम कर सकते हैं, प्राइवेट क्लिनिक में काम कर सकते हैं, फार्मास्यूटिकल कंपनी में काम कर सकते हैं जिसमें दवाई बनाने का काम होता है, या आप अपना खुद का शॉप खोल सकते हैं।
इस कोर्स बी फार्मा कोर्स करने के बाद, bachelor of pharmacy course करने के बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं
ड्रग्स इंस्पेक्टर एग्जामिनेशन के लिए। B pharma bachelor of pharmacy के बाद आप ड्रग्स इंस्पेक्टर Exam दे सकते हैं और अगर इसके बाद आप इस Exam को क्वालिफाई करते हैं तो इसके बाद आपका इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू के बाद आपका मेडिकल टेस्ट होता है, उसके बाद आपको अपॉइंटमेंट लेटर दे दिया जाता है जॉब का। फ्रेंड्स, जॉब ड्रग्स इंस्पेक्टर जो है वो हमारे गवर्नमेंट का एक हिस्सा है, गवर्नमेंट जॉब है ड्रग्स इंस्पेक्टर, जो सोसाइटी में एक मायने रखता है। इसका पेमेंट लगभग 55,000 to 60,000 per month starting payment है इसका। इस Exam अपेयर करने के लिए आपको कम से कम B pharma bachelor of pharmacy चाहिए ही चाहिए। D pharma diploma in pharmacy के बाद इसका Exam आप नहीं दे सकते हैं। Friends, bachelor of pharmacy B pharma के बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं और भी हायर एजुकेशन के लिए, जैसे फार्मा डी, एम फार्मा या PhD भी आप कर सकते हैं।
बात कर लेते हैं fees के बारे में कि ये कोर्स करने के लिए हमें कितना fees लगेगा, या 4 साल का कोर्स है तो 4 साल में हमें कितना खर्चा होगा। तो अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलता है तो फ्रेंड्स बहुत अच्छा आपके लिए होता है। गवर्नमेंट कॉलेज में fees ना के बराबर है, 12,000, 15,000 से 20,000 पर ईयर आपको देना होता है, बस, उससे ज़्यादा नहीं। यानी अगर हम 20,000 मान के चलें तो 4 साल में हमें खर्च हो 1 लाख रुपीज़, 1 लाख रुपीज़ हम मान के चलिए कि एक साल में आपको खर्च होगा। लेकिन वहीं अगर हम प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो कॉलेज पे डिपेंड करता है। कोई कोई कॉलेज 30,000 पर ईयर मांगता है, कोई कोई semester वाइज मांगता है, 8 semester इसमें होता है तो एक semester का 20,000 लेता है, या कोई 50,000 लेता है एक semester का, कोई 1 लाख लेता है एक semester का, कोई 1 ईयर का 1 लाख लेता है। तो <clears throat> प्राइवेट में क्या है कि कॉलेज पे डिपेंड करता है कि कौन सा कॉलेज कितना मांग ले, ये सारा प्राइवेट है। गवर्नमेंट पे क्या है कि गवर्नमेंट तो फिक्स होता है, ऊपर से फिक्स किया जाता है, वो तो फिक्स रहता है, बहुत कम रेट होता है गवर्नमेंट में। लेकिन प्राइवेट में कोई रेट फिक्स नहीं है, कोई कोई कॉलेज है तो कुछ रेट है, कोई कॉलेज का कुछ रेट है। लेकिन यहाँ मैं आपको नोटिस ये देना चाहूँगा कि अगर आप बिहार से फार्मेसी करना चाहते हैं तो बिहार में सिर्फ 2 कॉलेज है फार्मेसी करने के लिए, दोनों पटना में है। एक है बिहार कॉलेज ऑफ फार्मेसी और एक है गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ फार्मेसी, ऐसे कुछ है, मुझे नाम याद नहीं है। लेकिन ये दोनों गवर्नमेंट में तो आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन के द्वारा देने के बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं, आप दे सकते हैं, उसमें पैसा कम लगता है। लेकिन आप प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट से जाना चाहते हैं तो बिहार में ऐसा कोई सुविधा नहीं है। और जो कॉलेज है बिहार में बहुत ज़्यादा डिमांड करते हैं अपनी fees के लिए, क्योंकि कॉलेज एक दो कॉलेज होते हैं तो पैसा तो ज़्यादा मांगेंगे ही। अगर आप फार्मेसी करना चाहते हैं तो बिहार के बाहर भी अदर
अदर स्टेट से आप कर लें, क्योंकि उधर ज़्यादा कॉलेज है और पैसा भी कम लगता है। जैसे हम चंडीगढ़ की बात कर लें तो चंडीगढ़ में बहुत सारा कॉलेज है जहाँ 20 से 25 हज़ार रुपये लेता है पर semester और आपका कोर्स कंप्लीट करवाता है। तो आप कैलकुलेट कर लीजिए इसके हिसाब से। ये सिर्फ एजुकेशन का कोर्स है, ये सिर्फ पढ़ने का कोर्स है, आपके खाने पीने का जो है खर्चा वो अलग से जोड़ा जाएगा, आप जोड़ लीजिएगा।
फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं, और अगर आप मुझे कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके वो भी बताएं। धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।